हाय फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मुझे साइंस वे पे, तो दोस्तों फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ जो दोस्तों appendix के ऊपर है। आप लोग ने, आप लोगों ने नॉर्मली अपने आसपास में appendix नाम सुना होगा दोस्तों। दोस्तों ये गंभीर बीमारी है, बहुत ही डेंजरस बीमारी है, जिसके बारे में मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं, appendix क्या है। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये रहा appendix, आज हम लोग यही देखने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं कि appendix क्या है दोस्तों। तो जिसे दोस्तों लोग appendix कहते हैं, वो एक्चुअल में appendix दोस्तों एक हिस्से का नाम है। जैसे कि आप देख रहे हैं, देखिए ये आप देख रहे हैं, ये आपकी लार्ज इंटेस्टाइन है। उस लार्ज इंटेस्टाइन के जो आखिरी हिस्सा है, ये जो निकला हुआ हिस्सा आप देख रहे हैं इसके नीचे दोस्तों, इसी बॉडी के पार्ट का नाम होता है। ये जो निकला हुआ हिस्सा देख रहे हैं आप, ये देखिए, ये जो निकला हुआ हिस्सा देख रहे हैं, इसी को दोस्तों हम लोग appendix कहते हैं। तो देखो दोस्तों, ये रहा appendix, ये देखिए, ये जो ऐसा, ये देखिए, ये जो यहाँ से देखो, ये जो फूगा हुआ हिस्सा दिख रहा है आपको लार्ज इंटेस्टाइन में नीचे की तरफ, इसको दोस्तों हम लोग सिकम कहते हैं। ये जो सिकम देख रहे हैं, सिकम का ही एक बाहर निकला हुआ हिस्सा होता है पतला सा, जैसे कि आप देख रहे हैं, देखो ये यहाँ पे, ये देखो, ये जो देख रहे हैं आप पतला सा हिस्सा निकला हुआ है, ये सिकम में से ये जो पतला सा हिस्सा निकला हुआ है दोस्तों, इसको ही हम लोग, इस हिस्से का नाम ही appendix है, जो एक्चुअल में कितना आठ सेंटीमीटर लंबा होता है, आठ सेंटीमीटर लंबा होता है। पहले इसका यूज़ था इवोल्यूशन के दौरान, इस ये हमारे शरीर में डेवलप हुआ था, बना था, लेकिन आज के डेट में दोस्तों इसका कोई यूज़ नहीं है। आज के डेट में इसका कोई यूज़ नहीं है। आज के डेट में हम लोग इसको मानते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन, एक वेस्टिजियल ऑर्गन है जिसका हमारी बॉडी में कोई यूज़ नहीं है। तो होता यूँ है दोस्तों, जब appendix होता है तो ये जो हिस्सा देख रहे हैं आप appendix वाला, इसमें स्वेलिंग आ जाती है दोस्तों। तो इसके अंदर होता क्या है, स्वेलिंग आ जाती है। तो इसके अंदर स्वेलिंग आ जाती है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बोला कि देखो ये जो लार्ज, लार्ज इंटेस्टाइन दिख रही है, जिसको हम लोग हिंदी में बड़ी आंत कहते हैं, तो ये जो दिख रहा है, ये देखो, ये अब क्या हुआ, ये मैग्नीफाइंग इमेज करके लिया गया, एकदम मैग्नीफाइंग इमेज है। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो मैंने आपको बोला था ये है सिकम। तो दोस्तों देखो लिखा हुआ है ये सिकम है, सिकम का ही जस्ट बाहर निकले वाले हिस्से को देख रहे हैं आप, ये जो बाहर निकला वाला हिस्सा है इसी को ही हम लोग कहते हैं क्या, appendix. इसी को दोस्तों हम लोग appendix कहते हैं। तो एक्चुअल में appendix, जो appendix लोग चिल्लाते हैं कि appendix हो गया, appendix हो गया, appendix दोस्तों अगर ऐसे देखा जाए तो सबको ही होता है। क्यों? क्योंकि इस नॉर्मल पार्ट का ही नाम appendix है। एक्चुअल में जो बीमारी होती है वो बीमारी को हम लोग क्या कहते हैं, appendicitis कहते हैं दोस्तों। तो इस appendicitis में होता क्या है, तो अपेन तो दोस्तों appendicitis में क्या होता है, ये जो आप हिस्सा देख रहे हैं appendix वाला, इसमें स्वेलिंग आ जाती है। स्वेलिंग आने की वजह से क्या होता है इसके अंदर, ये देखो अभी ये नॉर्मल है ना, जब स्वेलिंग आएगी तो कुछ ऐसा हो जाएगा, ऐसा फूक जाएगा, जबकि नॉर्मल कंडीशन में वो एकदम नॉर्मल होगी। और इसकी लंबाई तो मैंने आपको बता चुका हूँ एट सेंटीमीटर की होती है। स्वेलिंग होने के बाद इसके डायमीटर में भी चेंजेस आ जाते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है, ये स्टमक में अनकंफर्टेबल फील होती है, ऐसे लगता है कि कुछ हो चुका है स्वेलिंग की वजह से, जिसकी वजह से इसमें पेनिंग होना चालू हो जाती है दोस्तों। पेनिंग हो इन्फेक्शन लगने की वजह से स्वेलिंग आ जाती है, जिस सूज जाता है, सूजने की वजह से इसमें दर्द होना चालू हो जाता है दोस्तों। उस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, appendicitis कहते हैं, appendicitis बोलते हैं। तो appendicitis के दौरान इसमें स्वेलिंग हो जाती है। तो होता यूँ है दोस्तों, अगर इस बीमारी को इलाज न किया जाए, अगर appendicitis को वक्त रहते न रोका जाए, तो इससे होगा यूँ कि जब ये देख रहे हैं आप, जब ये ऐसा बड़ा हो जाएगा, बड़ा होने के बाद दोस्तों इसमें ये फूटने के चांस हो जाते हैं इसके। जब ये ब्रस्ट हो जाएगा दोस्तों, जब ये फूट चुका होगा, जब ये फूट चुका होगा तो क्या होगा इसके अंदर, ये पूरा का पूरा इन्फेक्शन जो इतने हिस्से में लगा हुआ है, ये जो पूरा का ये जो पूरा का पूरा इन्फेक्शन जो इतने दूर में लगा हुआ होगा वो पूरे के पूरे एब्डोमिनल कैविटी में फैल चुका होगा दोस्तों, पूरे की पूरी पेट, पेट में फैल चुका होगा। और जब ये पूरी की पूरी पेट में फैल चुका होगा दोस्तों तो इससे जान जा सकती है। इसके लिए इसको तुरंत ऑपरेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए आपने जब भी सुना होगा जिसको भी appendix हुआ होगा उसका जनरली ऑपरेशन ही किया जाता है। क्यों? क्योंकि डॉक्टर भी इसका रिस्क नहीं लेते दोस्तों। क्यों? क्योंकि इसके फटने के चांसेस ज़्यादा होता है। अगर ये फट जाएगा तो आपके पेट में फैल जाएगा और पेट में फैलने के बाद एक बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन पैदा हो सकती है दोस्तों, जिसकी वजह से इसको ऑपरेशन करके बाहर निकालना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों देखो, वो तो हो गया appendicitis क्या था। अब इसकी वजह से दर्द कहाँ पे होगा, ये पेट के कौन से हिस्से में पाया जाता है? तो दोस्तों ये पेट में आपका देख रहे हैं ये राइट वाला हिस्सा है, ये जो है आप जो देख रहे हो ये राइट वाला हिस्सा है। राइट वाले हिस्से के नीचे जस्ट ये वाले हिस्से में देखो, यहाँ पे देखो दिख रहा होगा आपको, ये देखो ये दिख रहा है आपको लार्ज इंटेस्टाइन, और यहाँ पर ही देखो appendix दिखाई दे रहा है। देखो ये देखो ये जो डॉट आया है, ये देखो यहीं पे appendix appendix दिखाई दे रहा है, जो आपके राइट इलियक वाले रीजन में होता है। राइट इलियक वाले रीजन का मतलब जहाँ पे आपका ग्रॉनिक रीजन होता है, वहाँ के जस्ट अपर पार्ट में आपको देखने को मिलेगा, जस्ट उसके ऊपर ही देखने को मिलेगा ये वाला हिस्सा। और यहाँ पे ही आपको राइट साइड में आपके जस्ट ग्रॉनिक वाले रीजन के जस्ट ऊपर आपको पेनिंग होना चालू हो जाएगा। जब यहाँ पे पेनिंग होगा तो डॉक्टर आपको जनरली कोई भी मेडिसिन देंगे, अगर उस मेडिसिन से ठीक नहीं हुआ तब आपको डायरेक्ट बोला जाएगा आप सोनोग्राफी कराएं, और सोनोग्राफी के बाद अगर निकला तो फिर उसको ऑपरेशन करके उसको रिमूव कर दिया जाएगा। बस दोस्तों यही था एक appendix की थोड़ी सी बीमारी थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। I think ये सबको पता होना चाहिए, ये एक जनरल था, इसके लिए मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया और ये सबको पता होना चाहिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी एक ऑसम वीडियो के साथ। चलो।